Utilize your vacation. लोग वैकेशन में गांव घूमने जाते हैं, मैं गांव घूम के जाऊंगा, नाना नानी के यहां जाऊंगा, मामा मामी के यहां जाऊंगा। लोगों को वैकेशन में घूमने दो, मजा करने दो। और तुम लोग वैकेशन में कम से कम चार से पांच चैप्टर हर एक सब्जेक्ट के पढ़ डालो, साइंस के, मैथ्स के, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इंग्लिश, मैथ्स, सभी के। जब तुम लोग पहला दिन स्कूल में जाओ, तुम्हारा पांच पांच चैप्टर पहले से ही हुआ रहेगा, पहले से तुम्हारा लर्निंग हो चुकी होगी, याद रहेगा तुम्हें हर एक चीजें। आप समझ रहे हो? और जब तुम यूनिट टेस्ट में लिखोगे तुमको सिर्फ रिवीजन करना होगा। तुम्हारा पांच चैप्टर पहले ही हुआ है। जब स्कूल में लोग पढ़ना शुरू करेंगे तब तुम छठवां सातवां चैप्टर पढ़ोगे। अक्टूबर महीने में तुम्हारा पूरा पढ़ के हो जाएगा रे बाबा, तुम्हारा पढ़ के हो जाएगा। तुम नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी रिवीजन करोगे, प्रीलियम दोगे। खेल खेल में ऐसे ही हो गया मेरा दसवीं। Hello everyone guys, my name is Prashant and you are watching New Indian Era. So finally welcome back again to our channel New Indian Era NIE School. और आज के इस चैनल के अंदर आप जो वीडियो देख रहे हो ये वीडियो बहुत ही धमाकेदार और हमारे न्यू एकेडमिक ईयर की शुरुआत होने जा रही है। class 10th के सभी बच्चे ध्यान से सुन लो कि ये चैनल एट the end आप लोग के लिए वरदान साबित होने वाला है। डेफिनेटली आप लोग बेस्ट से बेस्ट मार्क्स अचीव करोगे अगर आप इस चैनल को फॉलो करते हो तो, क्योंकि हम लोग इस साल बहुत ही बड़े प्लानिंग के साथ बहुत ही बेस्ट तरीके से strategy, planning, notes, hand written notes और revision sessions, exercise questions, everything सब कुछ इसी चैनल के अंदर ऑल सब्जेक्ट सब लेकर के आने वाले हैं। तो यार फाइनली शुरुआत करते हैं आज अपने पहले वीडियो नए एकेडमिक ईयर class 10th के बच्चों के लिए। पहला वीडियो हमारा है how to start your class 10th, how to achieve 95% in class 10th, what should be the road map for achieving 95% in class 10th SSC board Maharashtra students. ठीक है, तो यार आज की इस वीडियो के अंदर डेफिनेटली आप लोग को पता चलेगा कि यार शुरुआत कैसी करनी चाहिए। आप सब जानते हो जो पहली सीढ़ी होती है वही सफलता तक लेकर के जाती है, कि किस तरीके से आप पहला स्टेप रखते हो वही आपको जीवन में हमेशा आगे लेकर के जाता है। तो आपका जो पहला स्टेप होगा, पहला कदम होगा, पहला स्टेप आपका कैसा होना चाहिए, किस डायरेक्शन में होना चाहिए और किस तरीके से पढ़ाई करनी चाहिए। नाइन्थ आपका कैसा भी गया हो, नाइन्थ में आपके कितने भी मार्क्स आए हो, किसी के 97 भी आए होंगे, किसी के 91 भी आए होंगे, किसी के 80 भी आए होंगे, किसी के 50, 55, 40 भी आए होंगे, कोई जस्ट पास हुआ होगा। Guys you will not believe, हर एक बच्चा 80 प्लस, 85 प्लस, 90, 95 प्लस ला सकता है। इस बात को ध्यान देना, क्योंकि class 10th के अंदर बहुत ही आसान तरीके से अगर सिर्फ फोकस करके कंसिस्टेंसी के साथ अगर कोई बच्चा पढ़ाई करता है 4 घंटा भी डेली का, वो बच्चा बेस्ट से बेस्ट मार्क्स अचीव कर सकता है। तो guys are you ready for this session, biggest one? एकदम धमाकेदार तरीके से वीडियो को लाइक कर दो सबसे पहले, बिना लाइक किए मत जाना, और कमेंट करके बताओ कि ये वीडियो कैसी लगेगी आपको आने वाले टाइम पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं।
तो सबसे पहले मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीजें बता दूं। देखो, कुछ इंपॉर्टेंट चीजें ध्यान रखना अच्छे से कि पंखों की उड़ान तो सब भरते हैं, पंखों की उड़ान तो सब भरते हैं, जिन्हें सफलता पानी होती है वो तो हौसलों की उड़ान भरते हैं। पंखों की उड़ान तो सब भरते हैं, जिन्हें सफलता पानी होती है वो हौसलों की उड़ान भरते हैं। इस बात को ध्यान रखना। चलिए शुरू करते हैं आज की इस प्यारे से वीडियो को। देखो यार, class 10th बहुत ही आसान तरीके से आप यहां पर बहुत ही आसान तरीके से सारे के सारे अचीवमेंट्स पा सकते हो। एक बात हमेशा ध्यान देना कि सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है class 10th के अंदर अर्ली स्टार्ट। ध्यान देना अच्छे से, जो जितना जल्दी शुरुआत करता है, जो जितना जल्दी शुरुआत करता है वो उतना आगे जाता है। class 10th में अगर आपको बहुत अच्छे मार्क्स लाने हैं और बहुत कम समय में ज्यादा से ज्यादा पढ़ाई करके, तो आपको अर्ली स्टार्ट करना होगा। इस बात को ध्यान देना अच्छे से। मेक सीक्रेट्स, जो भी आपके प्लानिंग्स हैं उनको हमेशा सीक्रेट रखो, मतलब किसी को सबको बताओ मत कि मेरा गोल 95% का है, मुझे 95% लाना है, मुझे 97, 99 बोर्ड फोड़ देना है, एकदम 100% लेकर के आना है। कभी भी अपने सीक्रेट को छुपा के रखो, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज, सबसे इंपॉर्टेंट चीज, अपना मेक your plan, अपना खुद का एक प्लान बनाओ। इस बात पर, और वो प्लानिंग कोई नहीं जानना चाहिए। वो प्लानिंग आपकी डे बाय डे होनी चाहिए, वो प्लानिंग आपकी वीक की होनी चाहिए, वो प्लानिंग आपकी मंथ की होनी चाहिए, और वो प्लानिंग आपकी कंप्लीट ईयर की होनी चाहिए। इस तरीके से आपका कंप्लीट आपका डे प्लान करना होगा आपको। आप समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूं? दूसरी इंपॉर्टेंट चीज है, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है कंसिस्टेंसी। अगर आप कंसिस्टेंसी के साथ हर एक चीज को डेली बेसिस पर करते हो, आप डेफिनेटली बहुत बेस्ट से बेस्ट मार्क्स class 10th में अचीव करोगे। ऑल सब्जेक्ट आपके आराम से कवर हो जाएंगे। समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूं? प्रॉपर वे में आपका चीजें क्लियर हो जाएंगी। इस बात को ध्यान देना अच्छे से। तो चलिए मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट तरीकों के साथ आपको बताऊंगा कि क्या-क्या चीजों को ध्यान देना है। ये पूरा वीडियो ध्यान से देखना, आपको बहुत अच्छे तरीके से आपको चीजें समझ में आएंगी और आप एक अच्छे तरीके से अच्छे माइंड सेट के साथ जब आप इस वीडियो से निकलोगे तो आपको बहुत कुछ समझ में आएगा और बहुत अच्छे से आप प्लान कर पाओगे। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। ध्यान देना अच्छे से, इन जो चीजों को मैंने बताया इनको हमेशा ध्यान देना। देखो, 10th में अच्छे मार्क्स लाने का सबसे बेस्ट तरीका एक सिंपल तरीका है जो सभी लोग फॉलो करते हैं, जो एक आइडियल स्टूडेंट, जो एक कंसिस्टेंसी वाला लड़का या लड़की होती है वो फॉलो करती है, वो आप ध्यान दो जरा अच्छे से। तो सबसे पहला है स्टेप वन, पहला स्टेप है आपको सक्सेस पाने का सबसे बेस्ट तरीका कि देखो यार, जैसे कि मान लो टीचर ने आज कोई लेक्चर लिया, कोई लेक्चर अगर मान लो आज टीचर ने लिया, तो आप घर पे जाते हो और उस लेक्चर को तुरंत रिवीजन करते हो, तुरंत उसकी आप नोट्स बनाते हो और तुरंत उसकी आप लर्निंग कर लेते हो। ये तीन चीजें हो गई आपकी डेली बेसिस पर। फॉर एग्जाम्पल के लिए टीचर ने आज मान लो मैथ्स का लेक्चर लिया, तो आप घर गए, मैथ्स का उस टॉपिक का रिवीजन, नोट्स और लर्निंग आपने कर लिया। सेम उसी दिन मान लो टीचर ने हमारे साइंस भी सिखाया था, तो साइंस का भी रिवीजन, नोट्स और लर्निंग आपने कर ली। डेली का काम डेली आप करते जा रहे हो, फिर आपको कोई चिंता की बात ही नहीं है भाई। आप तो डेली का काम डेली करते जा रहे हो, आप कभी भी पीछे नहीं हो सकते। आप यूनिट टेस्ट आने दो, आप बेस्ट मार्क्स परफॉर्म करोगे, क्योंकि आपको सब याद है, आपने नोट्स बना रखी है, आपका रिवीजन हो चुका है, आपके ऊपर बर्डन नहीं है। टेंथ के अंदर बर्डन को दूर करना होता है, बर्डन से हमें दूर हटना होता है, ये चीज आप ध्यान रखना अच्छे से। तो बस आपको अब क्या ही चाहिए, इतना आपने सब कुछ मेंटेन कर लिया है। ये सबसे सुंदर और आसान स्टेप है, इस बात को ध्यान देना। डेली का काम डेली करना जिसे कहते हैं। आलसी हटना है मतलब आपको आलसी नहीं बनना है और अपने अंदर से आलस को दूर करना है। नींद कम लेनी है, चाहिए तो छह सात घंटे की ही नींद लो, दस बारह घंटे की नींद मत लो। और स्टेप वन यही आपका है, सबसे पहला तरीका सक्सेस पाने का, डेली का काम डेली करना। ज्यादा टाइम भी नहीं लगेगा, तीन चार घंटे मैक्स टू मैक्स आपके लगेंगे और आराम से आपका एक दो घंटा भी नहीं लगेगा अच्छे से अगर डेली का काम डेली करते हो तो। कितने बच्चे इस स्टेप वन के साथ जाएंगे कमेंट में मुझे बताओ। चलिए दूसरा तरीका ध्यान देते हैं, दूसरे तरीकों से आप कैसे आगे जा सकते हो। देखो अब ये सबसे कैजुअल और दुनिया भर के 95% बच्चे इसी तरीके से सक्सेस पाते हैं, क्योंकि कोई बच्चा स्टेप वन फॉलो नहीं कर पाता। डे वन से रोज का काम रोज कोई करने से, कभी नाना घर से आएंगे, कभी मामा आ जाएगा, कभी घूमने चले जाओगे, कभी कुछ होगा, डेली का काम डेली थोड़ी हो पाता है, वो एक ना एक दिन का बर्डन हो ही जाता है, सबसे फॉलो नहीं हो पाता। ध्यान देना। तो लोग दूसरा तरीका फोकस करते हैं। अब जरा ध्यान देना, मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीजें बताऊंगा। सबसे पहली चीज, जब भी टीचर का लेक्चर होता है, जब भी टीचर का लेक्चर होता है, इस बात को ध्यान देना, तो लेक्चर के टाइम पे ही आप लोग उनकी तुरंत नोट्स बनाओ। जो बच्चा नोट्स नहीं बनाता है वो बच्चा एट the end exam के टाइम पे बहुत प्रॉब्लम में आ जाता है। जैसे साइंस ग्रेविटेशन चैप्टर है मान लो, अब टीचर जो बोर्ड में लिखवा रहा है वो तो तुमको तुरंत लिखना ही है, लेकिन उसके साथ साथ टीचर जो बोलता है, कुछ चीजें टीचर लिखता नहीं है, जो बोलता है उसको भी आप लोग को तुरंत कैप्चर करके लिखना है। जो बोर्ड में लिखा है उसको सब बच्चे एक क्लास में मान लो सत्तर बच्चे बैठे हैं, सब कॉपी करके लिखेंगे, लेकिन उसमें से जो कुछ बच्चे होंगे, दस पंद्रह बच्चे होंगे, वो वो भी चीज लिखेगा जो टीचर बोलता है। आप समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूं? कोई ट्रिक्स, टिप्स या कोई और चीज, कोई कॉन्सेप्ट, कोई एक वन लाइनर कॉन्सेप्ट, एनीथिंग, कोई डायग्रामेटिक चीज है, कुछ भी, वो चीज भी टीचर का बोला हुआ स्टूडेंट लिख लेता है। यह होता है सबसे बेस्ट चीज, नोट्स मेकिंग। ये दुनिया की सबसे बेस्ट होता है टेक्निक होती है इसकी।
ध्यान देना। अब यहां पे जरा समझो, notes making is an art, याद रखना। अब कोई कोई तो कचरे जैसा कुछ भी, मतलब उनको प्यार नहीं होता है नोट्स बनाने से, एकदम अंदर से ऐसे फीलिंग आनी चाहिए नोट्स बनाने में, एकदम सुंदर सुंदर हैंड राइटिंग में, कलरफुल, अलग अलग पेन से कलर लेकर के, पेंसिल, डायग्राम्स एंड लेबलिंग, ऐसे होना चाहिए नोट्स। नोट्स मेकिंग एक आर्ट है, एक कला है। कितनी सुंदर आप नोट्स बना सकते हो, कितनी अच्छी चीज होती है वो, you will not believe. समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूं? तो नोट्स मेकिंग सीरियसली बहुत बेस्ट चीज होती है, हर बच्चे को नोट्स बनाना चाहिए। आप एक फैक्ट समझ लो कि अगर मान लो 10 चैप्टर साइंस वन में, 10 चैप्टर साइंस टू में, 20 चैप्टर टोटल साइंस में है, सेम मैथ्स में, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, हर एक सब्जेक्ट में है, और एग्जाम के एक दिन पहले जब बोर्ड एग्जाम आपका होगा तो क्या आप सभी लोग इतना सारा एक ही बार में कर पाओगे, पढ़ पाओगे? तो आपको नोट्स बनाना सबसे इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अगर आप नोट्स नहीं बनाते हो तो आप बहुत पीछे हो जाओगे। दूसरी चीज, नोट्स आपने बना लिया तुरंत, अब आप अपने नोट्स को अपडेट करो। नोट्स को अपडेट करो। कैसे अपडेट करोगे? आज ही जैसे कि मान लो टीचर ने ग्रेविटेशन चैप्टर या फिर मान लो हेरिडिटी एंड इवोल्यूशन चैप्टर शुरू किया, तो टीचर ने कुछ चीजें बताई, आपने कुछ चीजें पढ़ लिया, लिख लिया, कोई समस्या की बात नहीं है, ठीक है। जब आप घर पर जाओगे तो आप क्या करोगे, एक बार उस चीज की रीडिंग करोगे। क्या करोगे? एक बार उस चीज की रीडिंग करोगे, और रीड करने पर आपको कुछ ज्यादा चीजें एक्स्ट्रा पता चल सकती हैं, हो सकता है टीचर से छूट गया हो, समझा कि नहीं समझा? उस चीज को आप अपनी नोट्स में अपडेट करोगे। Notes updation is really very important, इस बात को ध्यान देना। जब आपका नोट्स अपडेट हो जाए तो जब टीचर दूसरे दिन का लेक्चर लेता है, जैसे कि मान लो अब कल दूसरा लेक्चर होने वाला है, तो उस लेक्चर के पहले अपने नोट्स की रिवीजन करके जाना है, रिवाइज your notes. अब अगर आप लोग ने रिवीजन ढंग से किया, देखो आलस नहीं करने का कि मेरे नाना ने बुलाया वड़ा पाव खाना है, समोसा खाना है, इधर जाना है, उधर घूमने जाना है, आज तो मम्मी बीमार है तो मेरे को काम करना पड़ेगा तो मैं नहीं रिवीजन करके जाऊंगी, परसों कर लूंगा या परसों कर लूंगी, ये सब किया तो तुम्हारे लक्षण नहीं है 90 प्लस जाने के। डे वन से आपको कंसिस्टेंट हार्ड वर्किंग मैन बनना पड़ेगा, तब जाके आप प्रॉपर वे में वहां तक पहुंच पहुंच पाओगे। तो नोट्स रिवीजन करके ही दूसरे दिन लेक्चर में जाना है, क्योंकि साइंस की अगर मैं सिर्फ बात करूं, साइंस एक ऐसा सब्जेक्ट है कि जिस सब्जेक्ट को पास्ट की चीजें आपको पता होना बहुत जरूरी है, तभी आपको समझ में आएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर साइंस वन में ग्रेविटेशन में अगर आपको जाना है तो आपको साइंस वन जो है आपके नाइन्थ स्टैंडर्ड का चैप्टर वन आपको आना चाहिए। सेम तरीके से अगर आपको साइंस टू का chapter one heredity and evolution सीखना है तो आप लोग को अच्छे से जीन के बारे में, सेल के बारे में और अमाइनो एसिड क्या होता है, इन सब के बारे में पता होना चाहिए। समझ रहे हो? हालांकि हम जब पढ़ाएंगे हम सब बेसिक से सिखाएंगे, नाइन्थ का भी सब सिखा देंगे, चिंता मत करना इसी चैनल के अंदर, बट स्टिल आपको सब पता होना चाहिए। पास्ट का चीज लेक्चर वन नहीं पता तो आप लेक्चर टू नहीं समझ पाओगे, और समझ नहीं पाओगे तो फिर टेंथ में नाइनटी नहीं आएगा, फिर तो टॉप करना छोड़ दो, भूल जाओ। समझा कि नहीं समझा क्या कह रहा हूं? तो इस बात को अपने सेट कर लो दिमाग में एकदम, ठीक है, क्लियर है? चलिए तो आपका नोट्स मेकिंग, रिवीजन सेशन, और एक चीज ध्यान देना, अपना लर्निंग का एक प्रॉपर शेड्यूल बनाओ। अब देखो शेड्यूल में क्या होगा, मैं एक टाइम टेबल के ऊपर आपको एक वीडियो दूंगा, लोग कैसे टाइम टेबल बनाते हैं वो मैं आपको बताऊंगा, बट मैं आपको एक चीज बोलता हूं, टारगेट बेस्ड स्टडी करो। Target based study learning schedule का मतलब यह कि आज इतने दिन में या इतने समय में, इतने घंटे में मेरा ये चैप्टर पढ़ के हो जाना चाहिए। मैं ये नहीं कहूंगा कि सुबह सात बजे से उठने का, नौ बजे तक पढ़ने का, नौ बजे खाना खाने का, साढ़े दस बजे नहाने का, इतने बजे धोने का, ये सब नहीं बोल रहा हूं मैं, समझा अच्छे से? मैं कह रहा हूं कि आप किसी भी टाइम पढ़ो, कभी भी पढ़ो, रात में पढ़ो, दिन में पढ़ो, दोपहर में पढ़ो, स्कूल में पढ़ो, रोड में पढ़ो, चलते हुए पढ़ो, हवा में पढ़ो, कहीं भी पढ़ो, लेकिन बस एक चीज का ध्यान रखना कि जब भी पढ़ो आपका इतने समय में इतना टॉपिक, इतना चैप्टर, इतने पेजेस आपके पढ़ के, रीड करके, समझ के, याद करके, लर्निंग करके होना चाहिए। एक बात ध्यान देना, जो याद होगा वही तो एग्जाम में लिखोगे ना, याद है तो आबाद है और भूल गए तो बर्बाद है। इस बात को ध्यान रखना हमेशा, ठीक है? तो ये सबसे बेस्ट मौका है, इस बात को एक इस बार बाजी मार दो, क्लियर है? ध्यान देना। तो ये चीज आपको क्लियर हो गई होगी। Notes making and revision is really very important. अगर आप नोट्स नहीं बनाते हो तो आपको बहुत प्रॉब्लम होने वाली है। चलो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, अब आते हैं टेंथ में कुछ इंपॉर्टेंट चीजें जो आपको जानना ही चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली चीज, टेंथ की फ्रेंडशिप कभी काम नहीं आएगी। तो फ्रेंडशिप पे कभी भी अपना टाइम बर्बाद मत करना कि वो मेरा दोस्त का इतना पढ़ के हो गया, वो मेरा दोस्त ऐसा करता है, वो इतना वहां जा रहा है, वो कितना मजे ले रहा है, वो यहां घूम रहा है, वो वहां घूम रहा है। उनकी अपनी लाइफ है, उनकी अपनी अलग दुनिया है, तुम्हारी एक अपनी अलग दुनिया है। तुम डिफरेंट हो, वो डिफरेंट है, उनकी अलग सिचुएशन है, तुम्हारी अलग सिचुएशन है। तुमको तुम्हारे हिसाब से चलना है, उसको अपने हिसाब से चलना है, उसको चलने दो, तुम अपने हिसाब से चलो, तुम अपना रास्ता बनाओ, उसको अपने रास्ते पे चलने दो। फ्रेंडशिप के चक्कर में टेंथ में मत पढ़ना, वरना बर्बाद हो जाओगे। ग्यारहवीं भी बर्बाद होगा, बारहवीं भी बर्बाद होगा, जिंदगी भी बर्बाद होगी। खुद के साथ दोस्ती करो, पहले खुद को अच्छा बनाओ, तब दोस्ती करने के लायक बनोगे, समझा? पहले चीज तो आप अपने माइंड में सेट कर लो। कभी भी अपनी प्लानिंग किसी से शेयर मत करो टीचर के अलावा, अपना गोल किसी से शेयर मत करो टीचर के अलावा, इस बात को ध्यान देना। अपने गोल को अपने सेट कर लो और बस मुझे 95% लाना है, मैं 6-7 घंटे घर में पढ़ता हूं या पढ़ती हूं, बट ये बात कोई जानना नहीं चाहिए। चुपचाप एकदम सफलता के साथ पढ़ना है, हार्ड वर्क करना है, मेहनत करना है, रातें लगा देनी है, लेकिन कोई जानना नहीं चाहिए कि तुम कितना पढ़ते हो। सबके सामने चिल रहने का एकदम मजा तो इसी चीज में। रात भर पढ़ रहे हैं, बारह-बारह घंटा पढ़ रहे हैं, दस-दस घंटा पढ़ रहे हैं, और सामने आए चल यार मैं तो कुछ नहीं पढ़ता, मेरे को तो कुछ नहीं आता, एक क्वेश्चन का आंसर मुझे नहीं पता है, समझ रहे हैं? एकदम जिस दिन रिजल्ट आया एकदम बवाल, पूरे एरिया में पोस्टर छप गया, न्यूज़पेपर में नाम आ गया, 98% अचीव्ड इन class 10th standard, समझ रहे हो? एकदम ऐसी वाली फीलिंग, एकदम बवाल हो जाए पूरे एरिया में, नाम हो जाना चाहिए तुम्हारा, समझ रहे हो? ऐसी प्लानिंग, किसी को अपनी प्लानिंग मत बताओ, समझा अच्छे से? ध्यान देना अच्छे से। हर एक यूनिट टेस्ट हर एक सेमेस्टर के अंदर टॉप करो। ट्राई करो कि पूरे स्कूल में तुमसे आगे कोई नहीं जाना चाहिए। अभी से ही प्लानिंग करो, अप्रैल मंथ से ही पढ़ना शुरू करो, 10 से 15 तारीख से पढ़ना शुरू कर दो। और स्कूल में पहले से प्लान करो कि ये टॉपर था नाइन्थ में, इसको मैंने पीछे नहीं कर पाया था, इसको इस बार पीछे करना है, कुछ भी हो जाए एनी how इसको पीछे कर देना है। और ऐसी प्लानिंग, ऐसी स्टडी, ऐसा कॉन्सेप्ट, ऐसी चीजें करनी है कि वो पीछे हो जाना चाहिए। कोई फर्क नहीं करता कि तुम कितने मार्क्स लाए थे, कोई फर्क नहीं पड़ता कि तुम्हारे नाइन्थ में कितना था, कितना कोई किसी ने नाइन्थ में कितना टॉप किया, कोई फर्क नहीं पड़ता है। टेंथ में तुम क्या कर सकते हो ये फर्क पड़ता है। टेंथ में तुम कितने चैप्टर पढ़ सकते हो, कितनी लर्निंग कर सकते हो, कितना याद कर सकते हो। किसी को 10 चैप्टर याद है कोई फर्क नहीं पड़ता, मुझे 5 चैप्टर अच्छे से याद हुआ, मेरे को तो नाइन्थ में कुछ भी याद नहीं होता था, टेंथ में इतना अच्छे से मुझे याद हो रहा है, ये फर्क पड़ता है, ये सबसे बेस्ट चीज है। समझा अच्छे से? इस तरीके से तुमको आगे जाना है। तो यूनिट एंड सेमेस्टर में तुम्हें फोकस करना है बेस्ट वे में, अभी से प्लान करना होगा। समझा अच्छे से? यूटिलाइज योर वैकेशन। लोग वैकेशन में गांव घूमने जाते हैं, मैं गांव घूम के जाऊंगा, नाना नानी के यहां जाऊंगा, मामा मामी के यहां जाऊंगा। लोगों को वैकेशन में घूमने दो, मजा करने दो। और तुम लोग वैकेशन में कम से कम 4 से 5 चैप्टर हर एक सब्जेक्ट के पढ़ डालो, साइंस के, मैथ्स के, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इंग्लिश, मैथ्स, सभी के। जब तुम लोग पहला दिन स्कूल में जाओ तुम्हारा 5-5 चैप्टर पहले से ही हुआ रहेगा, पहले से तुम्हारा लर्निंग हो चुकी होगी, याद रहेगा तुम्हें हर एक चीजें। आप समझ रहे हो? और जब तुम यूनिट टेस्ट में लिखोगे तुमको सिर्फ रिवीजन करना होगा। तुम्हारा 5 चैप्टर पहले ही हुआ है, जब स्कूल में लोग पढ़ना शुरू करेंगे तब तुम छठवां सातवां चैप्टर पढ़ोगे, अक्टूबर महीने में तुम्हारा पूरा पढ़ के हो जाएगा। रे बाबा तुम्हारा पढ़ के हो जाएगा। तुम नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी रिवीजन करोगे, प्रीलियम दोगे, खेल खेल में ऐसे ही हो गया मेरा 10वीं, 95% ला दिया मैंने, ऐसे चिंदी चीज है 10वीं। समझा अच्छे से? इस तरीके से करना है तुमको, इस तरीके से। जब लोग स्कूल शुरू होंगे, पहला दिन जब स्कूल में लोग जाएंगे, पहला चैप्टर पढ़ेंगे, तब तुम्हारा छठवां चैप्टर याद हो रहा होगा। पहला यूनिट टेस्ट में जब तुम बैठोगे, बोलो वहां पे 3 चैप्टर पेपर में आएगा, तुम्हारे तो 6-6 चैप्टर याद है। अरे मैम 6 चैप्टर का ले लो यूनिट टेस्ट, कोई फर्क नहीं पड़ता। ये कॉन्फिडेंस होना चाहिए। समझ में आया कि नहीं समझ में आया? इस तरीके से यूटिलाइज योर वैकेशन। ये जो 2 महीना है आपके पास, इस 2 महीने में ऐसी पढ़ाई करो, ऐसी पढ़ाई करो कि स्कूल में जब सब जाओ ना जिस दिन तुम, और किसी को बताओ मत। देखो ऐसा होना चाहिए, पूरा 2 महीना चुपचाप घर में उल्लू के जैसा घर में बैठ के पढ़ाई किया है, रात दिन बराबर एकदम। जिस दिन स्कूल में गया तो मन ही मन खुश हो, यार मुझे तो 6 चैप्टर आता है बेस्ट वे में, और चुपचाप सबके सामने चिल, मुझे तो कुछ नहीं आता है, और अंदर ही अंदर तुम्हें सब आता है। जिस दिन यूनिट टेस्ट हुआ और रिजल्ट आया, फोड़ दिया, 20 में से 20, 25 में से 25, हर एक सब्जेक्ट में achieve 99% in class 10th unit test examination. ये ले धमाका, सब लोग टेंशन में आ गए, भाई हम तो मजे कर रहे थे वेकेशन में और ये कैसे टॉप कर गया, सोचा भी नहीं था इस, इस, इसलिए कैसे इतना आगे निकल जाएगा। इस वे में तुमको आगे निकलना है, समझा? यूटिलाइज योर वेकेशन, अच्छा खासा इस्तेमाल करो अपने एक एक दिन का, एक एक समय का, बहुत ही कीमती है, बहुत कीमती है, याद रखना इस चीज को। समझ गया मैं क्या कह रहा हूं? तो वेकेशन को अपने यूटिलाइज करो।
अपनी कभी फ्रेंडशिप मत बनाओ, कोई दोस्त नहीं, सभी देखो दुनिया में आपको एक बात बताता हूं मैं मैं अपने ऑफलाइन ट्यूशन के अंदर हर एक बच्चों को हमेशा यही बोलता हूं कि एक बात बताओ बच्चों, जब अगर आप क्लास में सिर्फ आप बैठे हो और अगर मैं आपको पढ़ा रहा हूं तो बताओ आपको कौन डिस्टर्ब करेगा? कोई डिस्टर्ब होगा? जो मैं बोलूंगा आप वही सुनोगे, जो मैं बोलूंगा आप वही करोगे, हर एक चीजें होंगी कि नहीं होंगी? तो आपको कोई डिस्टर्ब करता है क्या? नहीं। लेकिन अगर वही क्लास में जब 10 बच्चे बैठ के एक साथ पढ़ाई करते हैं, स्कूल में 70-80 बच्चे बैठ के एक साथ पढ़ाई करते हैं, तो आपको डिस्टर्ब कौन करता है? मैं तो वही चीज पढ़ा रहा होता हूं, पर पीछे से कोई पेन टोच रहा है, कोई बात कर रहा है, कोई गंदी बातें कर रहा है, कोई हंसा रहा है, कोई जोक कर रहा है, कोई कॉमेडी कर रहा है, तो आपका डिस्ट्रैक्शन वहां हो रहा है, आपका मन वहां ध्यान जा रहा है, जबकि टीचर यहां पढ़ा रहा है। तो कौन बच्चा टॉप करता है? वही बच्चा टॉप करता है जिसका ध्यान कहीं नहीं जाता, जिसने अपने आप को कंट्रोल कर लेता है, जो अपने दोस्तों से दूर हो जाता है, जो फालतूगिरी से दूर हो जाता है, जो सिर्फ अच्छाई में फोकस करता है, कॉम्पिटिशन में आता है, वही लड़का आगे जाता है। इस बात को ध्यान रखना, वरना सब तो पीछे ही पड़े होते हैं, सब तो फालतूगिरी कर रहे होते हैं। तुम तो कम से कम अच्छा करो, कोई एक तो दुनिया में आगे होना चाहिए। देश कौन संभालेगा? तुम ही तो संभालोगे। समझा? ध्यान देना, क्लियर है? ठीक है। तो इस तरीके से आपको यूटिलाइज करना है। फ्रेंडशिप से दूर, प्लान किसी को मत बताओ, सेमेस्टर यूनिट में टॉप करो, वैकेशन का अच्छा यूटिलाइजेशन करो, रिवीजन करो, नोट्स बनाओ, हर एक चैप्टर की रीडिंग करो, मैथ्स के सारे फॉर्मूले याद कर डालने का, सॉल्ड एग्जांपल, एक्सरसाइज क्वेश्चन, कुछ नहीं छोड़ने का, कुछ भी नहीं छोड़ना है। मतलब ऑप्शन का अभी से नहीं सोचना है, दिसंबर जनवरी में आएंगे तब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तुम्हारे भैया खुद तुम्हें देंगे, चिंता मत करना। समझ में आ गया? तो ये जो मैंने आपको बताया है इस चीज को ध्यान रखना। अगर आपने इस वीडियो को हमेशा अपने कानों में रखा, हमेशा याद रखोगे, हमेशा इसको सुनते रहोगे इस वीडियो को, तो आप जो आज प्लानिंग करोगे वो कभी नहीं भूलोगे। तो कसम खाओ, कमेंट में लिखो भैया I promise you, मैं अभी एक प्रॉपर टाइम टेबल बनाऊंगा, एक प्रॉपर शेड्यूल बनाऊंगा और एक बड़े से पेपर में अपना टारगेट रख करके घर के दीवार में जहां तुम पढ़ाई करते हो वहां चिपका दूंगा या चिपका दूंगी। फॉर एग्जाम्पल, अगर मान लो मुझे 95% अचीव करना है तो मैं एक पेपर में लिखूंगा I will achieve 95% और मेरा रिजल्ट 8 जून 2025 को आएगा और उस दिन मुझे 95% class 10th में मिलेंगे। चिपका दो, 8 जून को हमेशा रिजल्ट आता है, चिपका दो ऐसे दीवार में, चिपका दो और उसी को रोज देखो कि मैंने कसम खाई थी खुद से, मैंने भैया के चैनल के अंदर कमेंट किया था कि 95% प्रॉमिस करता हूं कि मेरा आएगा 8 जून 2025 को जब मेरा रिजल्ट आएगा 10th का, मैं यही मार्क्स अचीव करूंगा या करूंगी। रोज तुम्हें वो याद दिलाता रहेगा, याद रखना। अब बहुत सारे बच्चे जोश जोश में ये कर लेंगे या सभी अभी लिखते हैं, तुरंत लिखना ही है, लेकिन एक बात शर्त याद रखना कि मार्क्स कैसे आएंगे आपके इतने, वो भी मैं आपको यहां पर क्लियर कर देता हूं, जरा यहां ध्यान से सुनना कैसे आपके इतने मार्क्स आएंगे, जरा ध्यान से देखो। 95 क्या खाना है क्या? देखो तो सबसे पहले याद रखना, अगर आपको देखो, अगर आपको हर एक सब्जेक्ट में 95 चाहिए तो चाहे आपका हर एक सब्जेक्ट हो, साइंस में आपको 95 लाना पड़ेगा, मैथ्स में आपको 95, एसएसटी में आपको 95, इंग्लिश में आपको 95, आपको हिंदी में 95, आपको मराठी में 95, आपके सभी सब्जेक्ट में जब 95 आएंगे तभी तो आपका 95% बनेगा ना। समझा? मैं कहता हूं कि मान लो आपका मराठी में 80 आ गया तो बेस्ट ऑफ फाइव रहता है, उसकी वजह से आपको 95 आ जाएगा। लेकिन पांच सब्जेक्ट में, मिनिमम पांच सब्जेक्ट में 95 मार्क्स के ऊपर होना चाहिए, तभी आपका 95% बनेगा, वरना आपका 95% नहीं आएगा। इसका मतलब आप सोच लो कि आपको साइंस में, मैथ्स में, एसएसटी में, इंग्लिश में, हिंदी में, मराठी में, किसी में पांच सब्जेक्ट जो आपके बेहतर होने चाहिए, आपको उनमें 95% लाना होगा। हिम्मत के साथ काम लो, रेडी हो जाओ पढ़ने के लिए, अपना टाइम टेबल फिक्स बनाओ, शेड्यूल बनाओ। आप सोचो उसके लिए आपको कितना फोकस होना पड़ेगा। ये दोस्ती यारी, घूमना भागना, यहां से वहां नाचना, फालतूगिरी है सब, सिर्फ इसी चीज में फोकस करना होगा, तब जाके आपके 95% बनेंगे। लोग वीडियो बना देते हैं 98% आएगा, 95% आएगा, 90% आएगा। रियलिटी ये है, हर सब्जेक्ट में मिनिमम पांच सब्जेक्ट में 95 के मार्क्स के ऊपर लाओगे तभी जाके 95% आपका एग्जाम में आएगा, वरना नहीं आएगा। क्लियर हो गया मैं क्या कह रहा हूं? इस बात को सेट कर लो अपने माइंड में, समझा अच्छे से? तो इस तरीके से अगर आप ध्यान रखते हो हमेशा कि मुझे हर सब्जेक्ट में 95 लाना है और 95 लाने के लिए मुझे कितना पढ़ना पड़ेगा, मेरी एक्यूरेसी कितनी होनी चाहिए, मुझे कोई भी चीज नहीं भूलना चाहिए, हर एक fill in the blank, MCQs, one sentence और चाहे ऑड मैन आउट, चाहे वो कोई भी डायग्रामेटिक क्वेश्चन, एक्टिविटी शीट हो, सॉल्ड एग्जांपल हो, एक्सरसाइज के क्वेश्चन हो, चाहे पूरे बुक की रीडिंग हो, डायग्राम्स हो, एनीथिंग, कोई कॉन्सेप्ट, फॉर्मूला, क्वेश्चंस, कुछ भी हो, हर एक चीज आपको करनी पड़ेगी, तब जाके आपको हर एक सब्जेक्ट में 95% आएगा। और उसके लिए आपको रेडी रहना पड़ेगा, डेली का काम डेली, कंसिस्टेंसी के साथ मेहनत करना है, क्योंकि हराना है, मॉनिटर को पीछे करना है, मेहनत करनी है, स्कूल में सबसे आगे जाना है, टॉप करना है। लास्ट ईयर है, नाम होना चाहिए कि स्कूल में इस बंदे ने टॉप किया था। फालतूगिरी तो सब करते हैं, हमें हमें बहुत आगे जाना है, हमें स्कूल के उस डैशबोर्ड में नाम लाना है, achieve 97% in class 10th standard. समझा अच्छे से? 2024 की बैच हमेशा याद रहना चाहिए। तो ये बात हमेशा याद रखना। ये हमारा फर्स्ट वीडियो था इस एकेडमिक ईयर के लिए। एंड नेक्स्ट वीडियो आपको टाइम टेबल कैसे बनाना है उसके ऊपर आएगी, फिर उसके बाद ऐसी बहुत सारी वीडियोस आती जाएंगी। और 15-16 अप्रैल से हम लोग आप लोग का class 10th का साइंस और मैथ्स पढ़ाना शुरू करेंगे इसी चैनल के अंदर, इसी पूरा नया सिलेबस अच्छे से पढ़ाएंगे। पिछले दो सालों में हमने कुछ भी नहीं पढ़ाया यहां पर, बट अब हम शुरू कर रहे हैं। अपने सभी दोस्तों को शेयर कर देना इस वीडियो को, सबको बता देना, सभी स्कूल ग्रुप में, Whatsap Group में, हर जगह शेयर कर दो इस वीडियो को धमाकेदार तरीके से, ठीक है। So thank you so much for watching this session, thanks a lot guys, thank you so much, thank you, thank you, thank you.